आज की भागदोर बरी जिंदिगी में हर प्राणी मानसिक शांती चाहता है और सफलता पाना चाहता है जीवन के हर पहलों में। देने जा रही है इस कारेकरम के बारे में क्रिपा अपनी राय दें वीडियो को लाइक करें वह बेल का बटन दबाएं और शेयर अवश्य करें नमस्कार सश्रिखाल आदाब वेलकम है आप सब लोगं का आप सब के अपने फेवरिट चैनल पे और आज हम एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बोलने वाले हैं वो है कलाकारों का टॉपिक जी हाँ आप में से जितने भी लोग बनना चाहते हैं अक्टर और अक्ट्रिस तो कला की इस दुनिया का जो रहस्य कुंडली के परस्पेक्टिव कुंडली के पॉइंट फ्यू से है वो मैं आप सब से रूबरू करना चाहूंगी वो मैं आप सब लोगों से शेर करना आप लिऑ सब्सथां अर फेमस होना चाहते हैं दो अलग बाते हैं तो यह आज की जो वीडियो है यह सिर्फ एक अक्टर बनने की जो वीडियो है एक्टर कैसे बना जाए ऐसा क्या आपकी कुंडली में होना चाहिए कि आप एक अच्छे, बहतरीन, काम्याब, खुबसूरत और जो है अक्टर बन सकते हैं। जैसे कि मैं आपसे पहले कह चुकी हूँ कि चंद्रमा जो है वो आपकी कुंडली में प्रतीक होता है अक्टिंग का जो कला से जुड़ी दुनिया है, कला से जुड़ा जगत है। तो अर्चनों के लिए ही हम यहां बैठे हुए हैं, अर्चनों का उपाई है चंद्रमा का कार्ड, मीजर कार्णा का टारो का, जिसे हम एनरजाईज करके आपको देंगे, यंत्र और मंत्र से प्रभावित, उर्जाओं से संपूर्ण ये कार्ड की जब पेंटिंग आपके घर में लगेगी, और ये पेंटिंग की जो दिशा है वो होगी नौर्थ दिशा, नौर्थ दिशा में आप इस पेंटिंग को लगाएंगे, और वहां लगाएंगे जो आपका कार्य स्थान है, जो आपका वर्क स्टेशन है, जहां आप अपनी कला को प्रैक्टिस करते हैं, ड् 10 और 5 और ये lucky dates पे आप इस painting को जो है स्थापित कर सकते हैं दिशा में आपको बता चुकी हूँ, numbers में आपको बता चुकी हूँ और कारक जो acting का है वो चंद्रमा है, जैसे कि चंद्र की जो movement होती है चंद्र अपनी shape आस्मान में बदलता है, हर धाई दिन बाद चंद्र की movement आप देखेंगे, change होती है एक घर से दूसरे घर में कुंडली में जाता है और हर दिन, रोजाना, 24 गंटे के बाद, हर रात, चांद का एक अलग रूप होता है इसी तरह कला की दुनिया में कलाकार का हर दिन एक अलग रूप होता है तो ये एक emotional connect जो है, चंद्रमा emotions का भी प्रतीक होता है कुंडली में और कलाकार बहुत ही emotional होते हैं, तभी वो emotions को पोट्रे कर सकते हैं किरदार पे उनकी पकड़ ऐसी होती कि जब पकड़ लेते हैं तो छोड़ी नहीं सकते हैं तो इसलिए मैं आप सब लोग को suggest करना चाहूंगी, अगर कोई कलाकार भी मेरी ये वीडियो देख रहा है कि जब भी आप एक character को पूरा संपून रूप से धर्शा लें, कर लें कैमरा के आगे या थेटर में तो बाद में एक दो महीने का gap लें और फिर ही दूसरे character में और दूसरे किरदार में जाहिए तो नमस्कार, मैं हुशलपा डीधर और मैं बूल रहे हूँ, यह हुशलपा डीधर ऐसे कि मैं कोई और कलाकार हूँ और कुसी और का जिखर कर रही हूँ, मैं भी कलाकार बन गई हूँ यहाँ तो इसी के साथ मैं वीडियो जो है समाप्त करती हूँ बट चानल को सब्स्क्राइब करना मत बूलिए और मुझे जरूर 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 कॉमेंट सेक्शन में बताईए कि ऐसे कौन से टॉपिक्स हैं कौन से मुद्धे हैं जिन पर आप चाहते हैं मैं टॉपिक लेकि आओ वीडियो बनाओ आप सब के लिए इजाज़त लेती हूँ आप सबसे नमस्कार